कभी कभी क्या होता है ना, रोटी सब्जी खाने का बिल्कुल मन नहीं करता, लेकिन हमें न्यूट्रिशन वैल्यू भी चाहिए। तो आज इसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन लेकर आई हूँ। बहुत ही अमेजिंग रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। आप चाहे इसको lunch में बनाइए, dinner में बनाइए, बच्चों के टिफिन के लिए बनाइए, ऑफिस टिफिन के लिए बनाइए, छुट्टी वाले दिन बनाइए, वीकेंड पर बनाइए, फेस्टिवल्स में बनाइए, या फिर अपने गेस्ट मेन्यू में शामिल कीजिए। बहुत ही गजब की रेसिपी है और उसको कॉम्प्लीमेंट करेगा ये गजब का रायता। बहुत ही मजेदार लगता है ये रायता और इसके साथ तो बिल्कुल बेस्ट जाता है। तो इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन है ना, बहुत ही गजब का है। और ये जो पुलाव आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ना, बहुत सारी सब्जियों का हमने इसमें यूज किया है, फुल ऑफ प्रोटीन है, तो वन पॉट मील होने वाला है ये। तो आज जो ऑफिस वाला टिफिन है वो तो होने वाला है बहुत ही मजेदार। तो पूरा व्लॉग लास्ट तक जरूर देखिएगा।
Hello everyone, कैसे हैं आप लोग? Welcome back to my channel everyday special with Neha. अगर आप मेरा चैनल पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से कर लीजिए इस चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि यहाँ आपको मिलने वाली हैं बहुत ही अमेजिंग सी recipes जो easy टू मेक होती है, फटाफट से बन जाती है। होम एंड किचन से रिलेटेड कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स, अपने काम को करने का positive motivation and my daily routine.
तो जी ये जो व्लॉग है ये है शुक्रवार का। तो अभी ना बहुत ज्यादा अर्ली मॉर्निंग का ये टाइम नहीं है, अराउंड साढ़े दस पौने ग्यारह बजे हुए हैं। तो यूजुअली इस टाइम पर मैं अपना व्लॉग खत्म कर देती हूँ, लेकिन आज मैंने इस टाइम से अपने व्लॉग की की है शुरुआत। और अभी इस टाइम मैं आई हूँ किचन में अपने लिए चाय बनाने। तो जो मॉर्निंग रूटीन का सारा काम था वो हो चुका है फिनिश, और उसके बाद जो मैं थोड़ा सा अपना मी टाइम इंजॉय करती हूँ उसके लिए थोड़ी सी चाय बनाने किचन में आ गई हूँ। और यहाँ पर आज ना अर्नव को टिफिन में दिए थे मैंने ये कॉर्न कैप्सिकम के आपे। तो इसकी रेसिपी मैंने शूट नहीं की क्योंकि आपे की रेसिपी मैं ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ। तो जैसे पहले मैंने आपे शेयर किए थे सेम उसी तरह से बनाए थे, बस मैंने उसमें गाजर यूज किया था और इसमें मैंने कॉर्न और कैप्सिकम यूज किया था। तो ये है कॉर्न कैप्सिकम के आपे। तो उसको टिफिन में ये दे दिया था और उसके बाद मैंने अपनी चाय की इंजॉय, थोड़ी देर बैठी, अपने काम वगैरह किए और अभी आई हूँ किचन में लंच बनाने के लिए। तो आज ना हस्बैंड का जो टिफिन है वो जाने वाला था आफ्टरनून में, तो आज उनको सुबह टिफिन नहीं लेके जाना था। तो सोचा कुछ ऐसी रेसिपी शेयर करूं जो आप सबकी फेवरेट होने वाली है और मुझसे रिक्वेस्ट भी आई थी lunch और dinner रेसिपी की। तो आज ये रेसिपी जो मैं शेयर कर रही हूँ, आप चाहे इसको lunch में बना लीजिए या फिर dinner में बना लीजिए, बच्चों के टिफिन में भी ये परफेक्ट जाएगी। तो बहुत ही मजेदार सी रेसिपी है, एकदम वर्सेटाइल है, कभी भी आप इसको बना सकते हैं। तो यहाँ पर ले लिए हैं मैंने चावल। तो चावल को ना अभी अच्छे से मैं बीन लूंगी कि इसमें कोई कीड़ा वगैरह तो नहीं है या कुछ भी नहीं है। तो चावलों को जब भी मैं बनाती हूँ तो इस तरह से साफ कर लेती हूँ। और अभी इनको मैंने बोल में निकाल लिया है और इसको ना अब पानी से मैं बहुत अच्छे से वॉश कर लूंगी। तो दो तीन पानी से ना बहुत अच्छे से हमें इनको इस तरह से रब कर करके धो लेना है। तो जितना भी ये वाइट वाइट पानी है ना जब तक निकल रहा है इसको अच्छे से धो लीजिए। फिर उसके बाद इसका सारा पानी हमें निकाल देना है और इनको ऐसे ही हमें रख देना है। इसमें हमें पानी भर के नहीं रखना है और ना ही हमें इन्हें ज्यादा देर सोक करना है। बस इतना देर हमें इनको रखना है जब तक हम बाकी की प्रिपरेशन करेंगे। अब यहाँ पर है मेरे पास फ्रोजन मटर, तो इसमें भी ना मैं पानी डालकर रख दूंगी ताकि जो भी इसमें आइस क्रिस्टल्स हैं वो सब मेल्ट हो जाएं। यहाँ पर ले लिया है मैंने सोयाबीन, तो जो छोटी वाली सोयाबीन आती है वो ली है मैंने और इसमें ना गर्म पानी कर दिया है, बिल्कुल बॉइल्ड वाटर है ये, जिससे ये अच्छे से भीग जाए और इसका जो ये व्हाइट वाला झाग है ना ये भी खत्म हो जाए। जब ये भीग जाते हैं ना तो इनको दो तीन पानी से अच्छे से वॉश कर लीजिए। अब ये तीन काम मैंने पहले कर लिए, अब एक और काम कर लेते हैं। सारी जो सब्जियां मुझे अभी लगेंगी वो सब मैं निकाल लूंगी और जितना भी पुलाव बनाने में सामान लगेगा सब कुछ मैं पहले ही निकाल कर रख लूंगी, क्योंकि जब हम कोई भी सब्जी बनाते हैं या पुलाव बनाते हैं, सारा सामान जब बना हुआ होता है या प्रिपेयर्ड होती है ना, उसकी जो प्री प्रिपरेशन होती है वो अगर डन हो ना तो बहुत easy हो जाती है बनाना। अब यहाँ पर देखिए मेरी चॉपिंग हो चुकी है, तो यहाँ पर मैंने गाजर को बारीक चॉप कर लिया है, धनिया को बारीक चॉप कर लिया है, मिर्च को बीच से स्लिट कर लिया और यहाँ पर बीन्स को भी मैंने कट कर लिया है। अब यहाँ पर देखिए मैंने निकाल लिए हैं जो सोयाबीन है उसको धो लिया है, मटर को भी मैंने स्ट्रेनर में छान लिया है। अब यहाँ पर ले लिए हैं मैंने थोड़े से काजू, बादाम और किशमिश। बहुत ही मजेदार पुलाव बनने वाला है ये, बहुत सारी न्यूट्रिशन जो है हम इसमें ऐड करने वाले हैं। और यहाँ पर मैंने खड़े मसाले भी पहले ही निकाल कर रख लिए हैं ताकि बार-बार फिर हाथ ना रुके, फटाफट से बस हम उसके प्रोसेस को स्टार्ट कर दें। और यहाँ पर कट कर लिए हैं पनीर के क्यूब्स। तो देख रहे हैं आप कितनी सारी सब्जियां इसके अंदर जाने वाली हैं। तो जब भी आपके पास ये सारे इंग्रेडिएंट अवेलेबल होना, फटाफट से इसको बना लीजिए, बहुत ही मजेदार लगता है। और मोस्टली ये सारे इंग्रेडिएंट्स हमारे घर पर होते ही हैं, एक आध इंग्रेडिएंट को छोड़कर। अगर वो नहीं भी हैं तो आप जो आपके पास अवेलेबल है उससे भी इसको बना सकते हैं। यहाँ पर ले ली है कढ़ाई, तो आज मैं कढ़ाई में बनाने वाली हूँ, बहुत ही बढ़िया बनता है। कढ़ाई में ले लिया है ऑयल, गैस को ऑन कर दिया है और अब ऑयल को ना गर्म होने देंगे। तो अब जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा इसमें वन फोर्थ टी स्पून हींग ऐड कर दिया है और वन टीस्पून जीरा ऐड कर दिया है, एक तेज पत्ता, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक स्टार अनीस और चार हरी इलायची ऐड करेंगे। दो मोटी वाली इलायची आती है जो काले वाली, वो ऐड करेंगे। चार काले मिर्च और दो लौंग मैंने इसमें कर दी है ऐड। बस यही खड़े मसाले इसके अंदर हम ऐड करेंगे और बस अब इसको ना अच्छे से भून लेंगे। तो जब खड़े मसाले ऐड करते हैं ना तो ऑयल का जो टेम्परेचर है वो बहुत ज्यादा हाई नहीं होना चाहिए, नहीं तो ना ये मसाले जल जाते हैं।
जब जीरा क्रैकल हो जाएगा तो इसमें बीन्स और गाजर को हम ऐड कर देंगे और इनको हमें 30 टू 40 सेकंड्स के लिए हल्का सा शैलो फ्राई करना है, जब तक कि इनमें अच्छी सी शाइन नहीं हो जाती और हल्के से ना ये ट्रांसलूसेंट नहीं हो जाते। तो इनको अच्छे से भून लेंगे 30 सेकंड के लिए और जब ये अच्छे से भुन जाएंगे फिर हम उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे स्लिट की हुई हरी मिर्च। बस अब इसमें ऐड कर देंगे जो हमने मटर और सोयाबीन छान कर रखे थे ना, तो वो हमें इसमें ऐड कर देने हैं। तो सोयाबीन को ना अच्छे से निचोड़ लीजिएगा, तब इसमें ऐड कीजिएगा। तो बस अब चीजों को तो हमें ऐड करते जाना है और इनको बस भूनते जाना है, जिससे बढ़िया सा फ्लेवर ये रिलीज कर दें। तो यहाँ पर मटर, सोयाबीन, गाजर और बीन्स को ना बहुत अच्छे से हमें शैलो फ्राई कर लेना है, जिससे कि बढ़िया सा इनका टेस्ट डेवलप हो जाए। अब बस इसमें हल्दी बहुत कम ऐड करनी है, बिल्कुल वन फोर टी स्पून ही मैं इसमें ऐड कर रही हूँ, बहुत ज्यादा नहीं, नहीं तो बहुत ज्यादा येलो येलो हो जाएगा। थोड़े से चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे क्योंकि हम इसमें कोई और कलर ऐड नहीं कर रहे हैं और ना ही हम इसमें कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे, नहीं तो इसका कलर खराब हो जाएगा। और चिली फ्लेक्स का जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा आता है और दिखने में भी बहुत अच्छा लगता है। तो चिली फ्लेक्स आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर लीजिएगा। बस थोड़ा सा मिक्स करेंगे और यहाँ पर अब हम चावल को कर देंगे ऐड। तो यहाँ पर देखिए चावल ना भीग गए हैं अच्छे से। और अब चावल ऐड करने के बाद हमें इसको बढ़िया से भून लेना है तीन से चार मिनट के लिए, जब तक कि ना ये ड्राई नहीं हो जाता, चावल एक एक खिल नहीं जाता, भुन नहीं जाता, तो तब तक हमें इसको पेशेंटली भूनना है। यहाँ पर गड़बड़ मत कीजिए, नहीं तो आपका जो पुलाव है वो खिला खिला नहीं बनेगा। तो इसको बहुत अच्छे से भून लीजिए टाइम देकर, और बहुत ही बढ़िया आपका जो पुलाव है वो बनकर तैयार होगा। ये देखिए कितना बढ़िया कलर हो गया है और चावल भी बिल्कुल खिले खिले हो गए हैं, ड्राई हो गए हैं, एक एक दाना ना अलग अलग हो गया है। तो अब ये जब बहुत अच्छे से भुन जाएगा फिर हम इसमें ऐड करेंगे पानी। तो पानी हमें इसमें गरम ऐड करना है। तो यहाँ पर मैंने एक गिलास चावल लिया था, तो एक गिलास चावल के साथ में है मैं यहाँ पर एक गिलास ही पानी ऐड कर रही हूँ। पानी गर्म है ना, तो मैंने आधा आधा गिलास करके दो बार ऐड कर दिया। बस इसको अच्छे से एक मिक्स देंगे और फिर हम इसमें ऐड कर देंगे नमक। तो नमक ना हमने किसी भी स्टेज पर ऐड नहीं किया था, तो यहाँ पर ध्यान से अच्छे से नमक ऐड कर दीजिए अपने स्वाद के हिसाब से। तो नमक ऐड करने के बाद इसमें मैंने ऐड किया है वन फोर टी स्पून गरम मसाला और बस इसको अब अच्छा सा एक मिक्स दे देंगे। और जब इसको मिक्स कर लेंगे फिर हम इसमें ऐड करेंगे नींबू का रस। तो यहाँ पर मैंने एक नींबू का रस ले लिया है, इसको कर दिया है ऐड। इससे चावल का जो कलर है वो बहुत अच्छा आएगा, टेस्ट भी अच्छा होगा और चावल एकदम खिला खिला बनेगा। अब यहाँ पर एक चम्मच घी ऐड कर दिया है और बस इसको ना अब कवर करके लो फ्लेम पर हम कुक होने देंगे जब तक कि ये सॉफ्ट नहीं हो जाते, इसका जो सारा पानी है वो सूख नहीं जाता और ये स्टीम नहीं हो जाते। तो बस अभी ना इसको मैं दूसरी गैस पर कर दूंगी ट्रांसफर, क्योंकि अभी हमें एक और काम करना है इस पुलाव के लिए। तो जब तक ये स्टीम हो रहा है ना, तो यहाँ पर ले लिया है मैंने एक और पैन और उसमें ऐड करूंगी एक चम्मच देसी घी। तो यहाँ पर घी का ही यूज कीजिएगा।
अगर आप घी खाना पसंद नहीं करते तो आप ऑयल भी यूज कर सकते हैं या फिर बटर भी ले सकते हैं यहाँ पर। तो घी जब गर्म हो जाएगा तो इसमें मैं भून लूंगी काजू, बादाम और किशमिश जो हमने निकाल कर रखे थे ना, वो तो पहले हम बादाम को फ्राई करेंगे क्योंकि बादाम को थोड़ा सा फ्राई होने में समय ज्यादा लगता है काजू से। फिर उसके बाद काजू को फ्राई करेंगे और फिर उसके बाद कर देंगे किशमिश को फ्राई। तो ये चीजें हमने पहले इसलिए ऐड नहीं की क्योंकि अगर हम इसको सबसे पहले स्टार्टिंग में ऐड कर देंगे ना तो फिर ये पानी के कांटेक्ट में आके ना थोड़े से सॉफ्ट हो जाते हैं, तो वो पुलाव में उतना अच्छा इफेक्ट नहीं देते हैं, तो इसीलिए इनको ना हम बाद में ऐड करेंगे। अब यहाँ पर देखिए मैंने काजू, बादाम और किशमिश तीनों चीजों को ना अच्छे से शैलो फ्राई कर लिया है। तो काजू को ना बहुत ज्यादा कलर नहीं देना है, बस इनको हल्का सा फ्राई करने के बाद इनको निकाल लेंगे हम अलग प्लेट में। तो इनको फ्राई होने में बहुत ज्यादा समय नहीं लगेगा, फटाफट से ये फ्राई हो जाते हैं। और ये जो घी बचा हुआ है इसी घी में ना हम पनीर को भी फ्राई कर लेंगे। तो पनीर को भी हमें बहुत ज्यादा डार्क कलर नहीं देना है, हल्का सा ही फ्राई करना है जिससे उसकी जो शेप है ना वो इंटैक्ट रहे, पुलाव में जाने के बाद वो टूटे ना। तो बस यहाँ पर देखिए हाई फ्लेम पर ही इसको अलट पलट करके हम हल्का सा शैलो फ्राई कर लेंगे जिससे कि इसकी जो शेप है वो इंटैक्ट रहे। तो ये देखिए इसको पलट पलट के मैं अच्छे से शैलो फ्राई कर रही हूँ। तो यहाँ पर गैस की फ्लेम बहुत तेज है, तो अगर आप किचन में बिगनर हैं तो थोड़ा ध्यान से फ्राई कीजिएगा, चाहे गैस की फ्लेम को लो कर लीजिएगा। अब मैंने जो काजू, बादाम और किशमिश फ्राई किए थे ना वो भी मैंने पनीर के साथ कर दिए हैं ऐड, और गैस को मैंने अब यहाँ पर कर देना है बंद और बस इसको एक बार मिक्स कर दूंगी। अब यहाँ पर पुलाव को वापस से उसी बर्नर पर शिफ्ट कर लिया है मैंने और एक बार पुलाव देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए लगभग लगभग पानी जो है वो सूख चुका है। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे पनीर, काजू, किशमिश जो हमने अभी फ्राई करके रखे हैं और थोड़ा सा हरा धनिया जो हमने चॉप करके रखा है। अभी ये जो राइस है वो पूरी तरीके से डन नहीं हुआ है, इसमें अभी थोड़ा थोड़ा पानी बाकी है, लेकिन इसी स्टेज पर हमें इसमें ये ऐड करना है सो that कि जो पनीर है वो भी अपने अंदर फ्लेवर्स को एब्जॉर्ब कर ले। बस इसको अच्छा सा मिक्स देंगे जिससे पनीर इसके अंदर अच्छे से मिक्स हो जाए और वापस से इसको कवर करके हम स्टीम होने देंगे जब तक कि ये बिल्कुल पानी इसका सूख नहीं जाता। तो ये देखिए जब हम पनीर और काजू किशमिश ऐड कर देते हैं ना उसके बाद इसको कुछ ही सेकंड्स में ये डन हो जाता है। और ये देखिए कितना बढ़िया जो पुलाव है वो हो चुका है रेडी। तो अब यहाँ पर हमें एक और टिप यूज करनी है, गैस को बंद कर दीजिए और कवर कर दीजिए इसको और इसको अपने ही स्टीम में कुक होने दीजिए, तो बिल्कुल खिला खिला बनेगा। अब यहाँ पर बना लेते हैं रायता। तो यहाँ पर दही को मैंने अच्छे से फेंट लिया है और इसमें ऐड कर दूंगी बूंदी। तो यहाँ पर लगभग मैंने एक कटोरे के करीब दही लिया था, उसमें दो ढाई मुट्ठी मैंने बूंदी ऐड कर दी है, थोड़ा सा बारीक चॉप करके हरा धनिया, काला नमक, सफेद नमक, चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा पुदीने का पाउडर, कुटी हुई काली मिर्च का पाउडर और भुने जीरे का पाउडर कर दीजिए इसमें ऐड और बस इसको मिक्स कर देंगे। तो रायता बनाने में कोई बहुत ज्यादा जो मेथड है वो यूज नहीं होते हैं। ये सिंपल सा बेसिक सा रायता है और यही मसाले मोस्टली सभी रायते में वर्क करते हैं। तो बस यहाँ पर इसको मिक्स कर दिया है। अब इसको अच्छे से डेकोरेट कर देते हैं जिससे ये दिखने में भी अच्छा लगे और जब हम इसको सर्व करें तो खाने वाले को देखते ही खाने का मन हो जाए। तो यहाँ पर मैंने थोड़ी सी बूंदी, थोड़ा सा इसके ऊपर भुना जीरा स्प्रिंकल कर दिया है, थोड़े से चिली फ्लेक्स और थोड़ा सा हरा धनिया। तो ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। और बूंदी का रायता तो ऑलमोस्ट सभी का फेवरेट होता है, बहुत ही अच्छा लगता है ये खाने में। तो किसी भी चीज के साथ जाता है, आप पूरी पराठा या फिर पक्का खाना जब घर में बनाते हैं ना तो उसके साथ भी आप इसको बना सकते हैं। अब रायता तो हो गया है रेडी और ये देखिए जो पुलाव है वो भी अपनी ही स्टीम में हो चुका है कुक। और ये देखिए एक एक दाना इस पुलाव का खिला खिला बना है। तो जो जो टिप्स मैंने आपको बताई हैं उनको फॉलो करके बनाइए तो ये जो veg सब्ज पुलाव है ना बनकर बहुत बढ़िया से रेडी होता है। ऐसा पुलाव ना अक्सर आप शादियों में या फिर रेस्टोरेंट्स में खाते होंगे, लेकिन अब आप बनाइए अपने घर की ही किचन में और अपने परिवार वालों को खुश कीजिए, खुद भी खुश होइए। क्योंकि जब हम कुछ स्पेशल सा बनाते हैं ना तो खुद भी बहुत खुशी होती है कि हाँ हमने कुछ अच्छा सा बनाया है, एक अचीवमेंट वाली फीलिंग आती है जब कुछ अच्छा सा बनाओ और घर वाले उसकी बहुत सारी तारीफ कर देते हैं। क्योंकि हम होम मेकर्स के लिए तो हमारी यही अचीवमेंट होती है कि हम कुछ बनाएं और वो हमारे परिवार को, बच्चों को पसंद आ जाए। तो यहाँ पर देखिए ये बेस्ट कॉम्बिनेशन हो गया है तैयार पुलाव और रायते का। जरूर से ट्राई कीजिएगा। और मेरे हस्बैंड का टिफिन भी हो गया है रेडी।
हाँ जी, तो बहुत ही मजेदार ये veg सब्ज पुलाव बनकर तैयार हुआ है। बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में, मजा आ जाता है खाकर और एकदम ना वो रेस्टोरेंट वाली फीलिंग आ जाती है कि हमने कुछ जैसे रेस्टोरेंट टाइप food खाया हो, तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो हस्बैंड का टिफिन दे दिया है, मैंने भी थोड़ा सा खा लिया है। अभी अर्नव भी आने वाला है तो वो भी गर्मा गर्म खा लेगा। और बस ये देखिए अभी यहाँ पर हो गए हैं बर्तन, तो बस मैं उनको क्लीन करूंगी और उसके बाद अर्नव का टाइम हो जाएगा तो मैं उसको लेने जाऊंगी। तो ये वाली रेसिपी ना जरूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अच्छी है। आप इसको गेस्ट मेन्यू में शामिल कर सकते हैं, लंच में बना सकते हैं, dinner में बना सकते हैं। इनफैक्ट बच्चों के टिफिन में भी आप दे दीजिए, बच्चों के लिए बहुत ही न्यूट्रिशियस है। वेट लॉस जर्नी में है तो भी आप इसको गिल्ट फ्री बनाकर खा सकते हैं। छुट्टी वाले दिन बनाइए, सबके साथ बैठकर खाइए, बहुत ही मजेदार लगती है ये रेसिपी। क्योंकि जो इस तरह की चीजें होती है ना, बस एक बार में बना लीजिए और फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए तो बहुत अच्छी लगती है। और कभी-कभी रोटी सब्जी से कुछ हटके खाने का मन होता है ना, तो इसको बना लीजिए, बहुत ही मजेदार है, बहुत ही वर्सेटाइल है। और अगर आप ये रेसिपी ट्राई करते हैं, आपको पसंद आती है तो कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइएगा। I am sure ये रेसिपी तो आपको बिल्कुल परफेक्ट पसंद आने वाली है, क्योंकि राइस तो ऑलमोस्ट सभी के फेवरेट होते हैं। तो बस अभी मैं करूंगी बर्तन, फिर अर्नव को लेने जाऊंगी और बस ब्लॉग को करती हूँ यहीं पर एंड।
वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो, कुछ भी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे मेरे आने वाले न्यू वीडियोस के notification आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट व्लॉग में। Till then bye bye, stay happy always.